नमस्कार दोस्तों आज बात करते हैं रवी सास्तरी के बाद कौन सा दिग्गत छिलाडी भारत्य टीम का अगला कोच बन सकता है उसके चार दावेदार है तो दोस्तों वह मैं आपको बताऊंगा इससे बहले हमारे चेनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब क्योंकि मैं ऐसी चटपटी खबरे लेके आऊंगा अब बात करते हैं कि भारत्य टीम के एक अच्छे और शांदार प्रदर्शन के बाद विश्वकप सेमी फाइनल में न्यूजिलेंड के विरुद हार के बाद विश्वकप से बाहर जाना पड़ा और इस हार के बाद आने वाले समय में कुछ बदलाव देखने को मिल सकते हैं भारत्य टीम के कोच रवी सास्त्री जो पिछले कुछ सालों में भारत्य टीम के साथ जूड़े हैं लेकिन रवी सास्त्री का ये करार सिर्फ विश्वकप के बाद का था और वो समाप्त हो जाएगा ऐसे में आज हम भारत्य टीम के अगले कोच बन सकते हैं तो दोस्तो पहला नाम है टॉम मूरी टॉम मूरी आई पील टीम सन्राइजर्स हाइदराबाद 2013 से मुख्य कोच के रूप में रहे हैं और टीम साथ सत्रों में पांच बार प्ले ओप में पहुच चुकी हैं और 2016 में एक बार टूना जीता था टॉम मूरी पहले भारत्य टीम के हेड कोच के लिए आवेदन दे चुके थे लेकिन उनकी जगा अनिल कुमले और रवी सास्त्री को टीम का कोच चुना गया था अब दुसरे कोच की बात करें तो रिकी पॉंटिंग रिकी पॉंटिंग को क्रिकेट की दुनिया का महान कप्तान माना जाता है रिकी पॉंटिंग ने एक महान कप्तान के साथ साथ एक अच्छे कोच भी है रिकी पॉंटिंग ने अपनी कोचिंग के नीचे मुंबई इंडियन्स को दो बार चेंपियन बनाया था ऐसे में रिकी पॉंटिंग भारत्य टीम की पहली पसंद हो स पिसरा विवीएस लक्षमन का नाम आ सकता है क्यूंकि विवीएस लक्षमन एक सर्वकालिन और शांत महन खिलाडी है और विवीएस लक्षमन ने सन्राइजर्स हाइदराबाद में मेंटोर के रुप में जबर जस्त काम किया था और विवीएस लक्षमन युगा खिलाडियों में उनको चुना जा सकता है और च्वाथे कोच की बात करें तो ब्रायन लारा ब्रायन लारा सबसे महान क्रिकेटरों में से एक है ब्रायन लारा ने सभी परिश्थिती में क्रिकेट खेला है और ड्रेसिंग रूम में उनकी परिश्थिती से हमारे कुछ बल्ले बाजों को बह पिता सकता है लारा दोस्तों यह जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और बेल आइकोन को भी दबा देना